हेलो फ्रेंड, मैं रेखा दिल्ली से मेरा यूट्यूब चैनल Vatika's Garden में स्वागत करती हूँ आपका। ये प्लांट फ्रेंड सभी जानते हैं, ये एलोवेरा का प्लांट है और इसके फ़ायदे भी आप सभी को पता है। ये इतना अच्छा पौधा है कि हमारे सभी के गार्डन में होना चाहिए और इसके आपको गुणों के बारे में बताती हूँ कि कौन कौन से गुण हैं इस पौधे के अंदर। ये पौधे को हम अपने और ये फूल भी बहुत चमत्कारी माना जाता है। इसको हम, इसके फूलों को हम नारियल तेल में गर्म करके अपने स्किन पे लगाते हैं तो उसको बहुत फ़ायदा मिलता है। और दूसरा एलोवेरा की जो पत्तियाँ होती हैं, ये लीव्स जो है, जो इसमें जेल निकलता है, अगर हम अपने बालों में लगाते हैं तो इसका हमारे बालों के ऊपर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। बालों की ग्रोथ अच्छी होती है और इससे, इसके जेल से एलोवेरा के हम अपनी स्किन पे लगाते हैं, जैसे हम कहीं पे कट जाता है या जल जाता है तो इसके जो जेल लगाने से बहुत राहत मिलती है। और इसके ये फूल के अंदर बीज होते हैं, जब ये अच्छी तरह से पक जाएँगे और इसके अंदर जो बीज गिरेगा उससे न्यू पौधा तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड, आप इसको किसी भी तरह से यूज करेंगे तो ये बहुत अच्छा प्लांट है और हम इसको अपने गार्डन में ज़रूर लगाना चाहिए। और हम अपने गार्डन में अगर कोई भी प्लांट लगाते हैं, अगर जेल लगा के हम पौधे को लगाते हैं कटिंग को, तो बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है, फंगस नहीं लगता है। और ये सभी पौधे पे नहीं आ पाता है, बहुत टाइम के बाद आता है, जो पौधा मैच्योर हो जाता है। ये मेरे चार साल का पौधा हो गया है, इसमें फर्स्ट बारी आया है और एक मेरे बालकनी में रखा हुआ है उसमें आया था और ये इसमें आया है। जो छोटे पौधे होते हैं उसमें फूल नहीं आते हैं, जो तीन चार साल के पुराने प्लांट हो जाता है एलोवेरा का, उसी में आते हैं ये ये फूल। और इसके फूलों की बहुत अच्छा है ये। तो आप इसको अपने गार्डन में किसी भी तरह से लगा सकते हैं, या तो इसके बीज हो उससे ग्रो कर सकते हैं, या कहीं से आपको इसका बेबी प्लांट मिलता है तो उससे आप इसको लगा सकते हैं। और इसमें ये बहुत लंबी सी स्टिक आती है, और अभी ये फूल खिले नहीं है, अभी दो ही फूल खिले थे। और ये खिलने के बाद देखने में बहुत सुंदर लगता है, ऐसे लगता है जैसे चिड़िया होती है लटकी हुई, जैसे बैठी हुई होती है, इस तरह से। और इसकी स्टिक बहुत लंबी जाके जब ये फूल बनता है और ये देखने में बहुत सुंदर कलर लग रहा है इसका। और इस एलोवेरा को लक्ष्मी स्वरूप में माना जाता है। जिस घर में एलोवेरा होता है उस घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, ऐसा मानना है। ये फ्रेंड बहुत घना हो रहा था और बहुत फैला हुआ था, तो मैंने इसको इस तरह से बांध दिया है। और इसकी ज़्यादा मुझे केयर करनी भी नहीं पड़ती एलोवेरा की। तो आप इसको ज़रूर लगाएं और इसको हम स्किन पे, फेस पे इसके जेल को लगा सकते हैं। इसका जेल बहुत फ़ायदेमंद होता है। हम अपने बालों में भी इसको लगा सकते हैं, स्किन पे लगा सकते हैं। हम कहीं पे जल जाते हैं तो हम इसके जेल को इसकी लिप से निकाल के अपनी स्किन पे लगाएं। कटे हुए पे, जले हुए पे, कहीं पे भी लगाएं तो बहुत राहत मिलती है। अगर हमारे फेस पे कोई दाग धब्बे होते हैं, इसके जेल को लगाने से वो हट जाते हैं। कंटिन्यू लगाएं, ये नहीं कि एक दिन लगाया और वो हटेगा, ऐसा नहीं है। लगातार लगाएंगे तो हट जाता है और हमारी स्किन भी बहुत ग्लो करती है। तो एलोवेरा इसलिए बहुत अच्छा पौधा माना जाता है स्किन के लिए और सुख समृद्धि के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।